नमस्कार आप देख रहें स्पेशल रुपोर्ट यूजूम से आपके साथ मैं हूँ अंजना ओम कश्यब बिहार में मुजफरपुर में बाल ग्रहकान के कई दुनों बाद आज जाकर मुख्यमंत्री ने अपना मुह इस पर खोला नितीश कुमार बोल रहे थे समझना मुश्किल था कि घावों पर मरहम लगा रहे हैं घावों को और कुरेद रहे हैं कि आज वो प्रवचन मोड में आ गये थे और हम लोग काम तो बहुत करना चाहते हैं लेकिन कई ऐसी घटनाएं घट जाती हैं मुझफरपुर में ऐसी घटना घट गई कि हम लोग सर्मसार 32 बेटियों के बींदे हुए बदन नितीश कुमार के लिए कई बार घट जाने वाली घटना है बलातकारीयों का सत्ता के पालने में जूलना कई बार घट जाने वाली घटना है साथ-साथ बरस की बच्चियों को रॉंदने के लिए उन पर हंटर बरसाना और उस पर ये मोहिनी मुस्कान बलाएं लीजिए ये है बिहार के मुख्यमंत्री महान हम लोग तो चाहेंगे कि CBI की इंक्वारी हाई कोर्ट उसको मॉनिटर करे उसकी मॉनिटरिंग उसकी जाच होनी चाहिए ताकि कोई इसमें दोसी है वो बचे नहीं सब पर पूरी कर वाई बिहार के अभूत पूर्व जंगल राज के स्वामी श्री निदीश कुमार गदगद थे मस्कुरा रहे थे सूबे के प्रतापियों क्मुख्यमंत्री सुशील मोदी जिनके जुबान मजफ़रपुर की बेटियों के सवाल पर तालू से चिपक जाती और उनके बगल में विराजमान थी प्राता अस्परणिये समाज का लियान मंत्री श्रीमति मंजु वर्मा जिनके निगरानी में बेटियों के लिए बनाया गया संदक्षन ग्री दरिंदों का अयाशी शिविर बन चुका थी और इस सुशासन के सिंगासन पर बैटे वे नितीश कुमार कथा वाचक बन गये थे नैतिक शिक्षा के मास्टर इतनी तकलीप में और आत्म ग्लानी के हम लोग अपसिकार हो गए समझ में नहीं आता है कि समाज में कैसी कैसी मानसिक्टा के लोग है समाज छोड़िये सर आप किस मानसिक्टा के लोग है आप तो सरकार है आपकी मानसिक्टा क्या है कि 62 दिन से आप उन मंत्रियों के साथ मौज के दिन काट रहे हैं जिनके दामन बेटियों के लहू आंसू और चीखों से सने हुए है सत्ता की भूक में सीम सहाब शर्म महीन समाज शास्त्री हो गए थे समाज कल्यान विभाग इसको चलाता है बताइए महोदे जब आप ही कह रहे हैं कि समाज कल्यान विभाग इसको चलाता है तो 32 बेटियों के गधों के संदारी के दाख के बावजूद कैसे बैठी हुए मंजू वर्मा आपके बाजू में कि समाज में कुछ ऐसी प्रकार की घटना घटेगी तो हम लोग उसको टालते नहीं तो और कैसे टालते हैं कि मंत्री मौज में उप मुख्य मंत्री मौज में मुख्य मंत्री मौज में ऐसी मौजवादी सरकार कहां मिलेगी बिहार को हमारा तंत्र इस्तर से विक्सित होना चाहिए, हमारी व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए कि ऐसी घटनाएं न घटें और उसके लिए हम सबों को काम करना होगा तो किसने रोका काम से? 62 दिन तक बिहार की बेटियों से नज़र चुड़ाने वाले मुख्यमंत्री को किसने रोका कारवाई से? बताएं नितीश कुमार मुल्क की बेटियों को कि कहा है खाती में बेटियों की आत्मा से खेलने वाला वो तोंद वाला भेडिया बताएं नितीश कुमार कि कहा है आपके सुशासन के वो मगरमच जिनने पालते रहे आपके निकम्मे मंत्री बताएं नितीश कुमार कि कहां है इंसानियत के च्छाती को आपके मगरूज सुशासन के मुसल से कुचल डालने वाली वो कतारें जिनके जस्न पर हमारी बेटियों के लहू के लोथरे हैं क्या करेंगे जानकारी मिल गई तो कारवाई हो रही है कुछ मत कीजिए नितीश ची कुछ मत कीजिए आप से कुछ नहीं होगा आप प्रिंटिंग प्रेस में बैट कर अपने सुशासन के पच्छे छपवाईए ट्वीट कीजिए फेस्बुक पोस्ट कीजिए जानते हैं नित मुख्य मंतरी कन्या उठ्थान योजना के समारोह को संबोधित करने आई थी ये टोली इसी को साहस कहते हैं रोहित कुमार पतना आज तक सवाल तो नितीश कुमार से कोई ये भी पूछे कि आखिर क्यों अपनी समाज कल्यान मंतरी मंजू वर्मा का इस्तीफा नहीं मांग रहे बलकि एक के बाद एक नई योजनाओं का एलान उनके साथ कर रहे हैं जिस मुझफर पुर के बाल ग्रह में ये कांड हुआ है वो भी मंजू वर्मा के ही महक में के नीचे आता है लेकिन हटाना तो दूर नई योजनाओं के एलान के लिए पहुँच गए मुख्यमंत्री नितीश कुमार खुद ही नहीं उन्होंने सुशिल मोदी को भी बुला लिया 56 भोग भी लगा लिए गरम कडाही में सुशासन के उबलत हुए तेल में मुख्यमंत्री जी के लिए गुलाब जामुन तले जा रहे हैं तीन तरह की रोटी तंदूर वाली तवे वाली हाथ वाली तीन तरह का खुश्बुदार भात ताजे फलों और सबजियों का सलाथ मटर पनीर जोलदार स्टाटर के लिए टिक का पकोड़ा ले पतना के अधिवेशन भवन के हाल में नितीश कुमार सुशील मोधी मंजू अर्मा और बड़े-बड़े अफसर मुस्कुरा मुस्कुरा कर बात कर रहे थी कि मुझफरपूर को लेकर हमने कितना बड़ा काम किया है साल दर साल गिद्धों को बेनकाब नहीं होने दिया बहुत प्रसंद थे अब इतना काम करने में भूख तो लगी जाती है इसलिए उसी अधिवेशन भवन के पीछे खान सामों ने हंडे चड़ा रखे थे मुझफरपूर के कलंग के साए में मुझच मंतरी कन्या उत्थान योजना की शुरुवात करने आए थे संरक्षन का हाल देखी चुके हैं अब तो मुझच मंतरी और उप मुझच मंतरी जैसे ही कन्या उत्थान बालिका संरक्षन या बेटी बचाओ जैसी बातें करते हैं तो बिहार की बेटियां दहशत से भर जाती है लेकिन बेटियां दहशत में हैं तो क्या बाबू लोगों की जीब का बंदोबस्त बढ़िया होना चाहिए जमकर उड़ाई ये छपन भोग इंतिजाम में कोई कमी नहीं है पूरे देश में बिहार की थुथु हो रही है सवालों के घेरे में समाज कल्यान विभाग है समाज कल्यान विभाग की मंत्री कुमारी मंजू वर्मा है मुख्यमंत्री भी चुप है लेकिन ऐसे में जो ये कारिक्रम का आयोजन किया गया है समाज कल्यान विभाग द्वारा वहां किस तरीके के नाना प्रकार के यहां पर व्यंजन के बनाए जा रहे हैं जाहिर सी बात है एकदम ये साफ तोर पर दिखाता है कि समवेदन हिंता की पराकाश्था है तो मुख्यमंत्री भूखे क्यों बेटियों के अंदेशे से उप मुख्यमंत्री भूखे क्यों बलाकारियों के अंदेशे से समाज कल्यान मंत्री भूखी क्यों दरिंदों के अंदेशे से अधिवेशन भवन के पीछे गरम चूले पर छाएं छाएं उड़ रहा था तेल इदर जीरे की बगार उदर हींग का तड़का उदर कसूरी मेथी के खुश्बू उदर केसर वाली रस्मलाई मुख्यमंत्री ने इसलिए चपपन भूख का बंदोबस्त है आदमी सत्ता के सिंगासन पर बैठता है तो भूख वैसे भी ज्यादा लगती है क्योंकि हाजमा अच्छा रहता है आदमी बड़े बड़े गुनाह को पचा लेता है बेटियों पर जुल्म को पचा लेता है बलादकार को पचा लेता है मंत्रियों की बेदल्दी को पचा लेता है कि जीरो परसेंट भी सही नहीं है 100 परसेंट गलत है है हां इसल ऑठथां मेरी साधी हुई और उस दीन से मैं सा leuke रह रही हूं मुझे अपने पती के चरितर बारे में पता नहीं है क्या है हंडेड परसेंट गलत है बिहार की बेटियों के डर के दूसरी तरफ ड्यकार लेते हुए लौट गए मुख्यमंत्री, हुप मुख्यमंत्री मंत्री और अफसर, रायता, राजनीत के तैलिये अपराधों को भी पचा देता है रोहित कुमार पटना आज तक नितीश कुमार 56 भोग उड़ा रहे, विपक्ष एक जुट हो रहा है तेजस्वी यादव ने मुर्चा खोल दिया है उनके खिलाफ और जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन की तैयारी है माना जा रहा है कुछ और नेता शामिल हो सकते हैं मुझफर की घटना को लेकर आरजेडी नेता तेजस्वी यादव जंतर मंतर पर प्रदर्शन करेंगे धरने पर बैठेंगे और उनके साथ राहूल गांधी उनका साथ देंगे तेजस्वी बड़ा कदम उठाने जा रहा है दिली अब इस पूरे मामले को अब लेके जा रहे है जो घटना घटी है एकदाम एकदाम यह बहुत ही दरदनाग हाथा है और यह सिर्फ बिहार को इस शर्मशाद नहीं किया बलकि पूरे देश में लोगों में गुस्सा और पूरा देश इससे सर्मशाद हुआ है और जिस प्रकार से यहां में सत्ता में जो लोग बैठे हुए हैं उनके करीबियों का जो इसमें इंवॉल्मेंट है इस पूरे केस में तो कही ना कहीं से नितीश कुमार जी इस पूरे मामले को दबाने का प्रयास किया गया और संडरक्षन देने का काम किया और लगतार ऐस से हाथ से जो हैं बिहार में दिन प्रते दिन हम लोगों को देखने को मिल रहा है लाइन और एकदम बच से बत्तर हो गया है और एकदम से अपरादी बेलगाम घूम रहे हैं क्योंकि इनको सत्ता का संडरक्षन प्राप्त है उस वजए से अपरादिक चुपी मुखमंतरी की थी तीन महिने अपरादिक चुपी रही यह उनकी जवाब देही सबसे ज़जादा बंती थी शुशील मोदी की दुखी है ऐसा नहीं के साथ बैठ करके यह बोल रहत है कौन था बगल में बैठा हुआ जिन पर आरोप लगे हैं और आरोप तो आप पर भी लगें बताते ना नितिश कुमार जी की ब्रिजिस ठाकुर पर एफ आयर क्यों नहीं हुआ यहां म easल भी आ के दो मेहने बाद कर एफ आयर हुआ आप बताते की जन्तादल युनायटिट का में था की नहीं था 1911 में जानिंग किया था कि ने किया था अप बताते हैं कि आपने उनके लिए चुनाव प्रचार किया था कि ने किया था तो आप तो नितिकता के नितिश कुमार धनी आद दिए ना उनको तो अंतरात्मा जगानी चाहिए इस्तिफा देना चाहिए था इस मामले को ले करके हम किसी प्यारोप नि लगा रहे हम सीधे सीधे जिम्मेदार मुख्यमंतरी नितिश कुमार जी को समझते हैं उनको रिजाइन देना चाहिए उनके संद्रक्शन में हुआ है उनके ना की नीचे यह सारा काम हुआ है यह रिपोर्ट दो बार से सरकार को सौपी के थिक पर टिस् जब देने बैठें कौन-कौन लोग के साथ होंगे राहुल गांधी हमने सबी लोगों को नहोता दिया है नॉन पोलिटिकल धरना है इसमें राहुल गांधी जी की मौझुद्गी रहेगी अर्विंद के जिवाल भी रहेंगे अखिलेजी से भी बात हुई है और पार्टिय का एलाज ऐसी परिस्थितियों में हो रहा है यह तस्वीरे देखकर आप समझ जाएंगे बार का हाहाकार सेलाब में जिन्दगी की सबसे बड़ी जंग शेहरों से लेकर गाउं तक पानी कपरहार नदियों के आग्रोश से गाउं बन गए टापू बादनों से बरस रही है बेहिसाब मुसीबत आदे हिंदुस्तान में जल प्रलय आ गया है पाल और पारिश से हाहाकार मचा है धर्ती पर लोगों का जिना मुहाल हो गया है जमीन का नाम और निशान नहीं बचा है और आस्मान से बरस्ती मूस लधार आफत कम होने का नाम नहीं ले रही अब तो हालात ऐसे हो गए हैं कि अस्पताल डूबे हैं घरबार डूबे हैं गाउं डूबे हैं शेहर डूबे हैं गलियां डूबी हैं और मुहले डूबे हैं सडकें भी डूबे हैं हाईवे डूबे हैं इंसान बेहाल हैं, जानवर परिशान हैं सेलाव अपना जोर दिखा रहा है नदियां प्रकोब दिखा रही है कुद्रत कहर बरपा रही है आज हम आपको दिखाएंगे कि कैसे बार से आधा देश तराही तराही कर रहा है और इस वक्त बार और बारिश से सबसे ज़ादा तबाही उत्तर प्रदेश में मची है तो सबसे पहले बात उत्तर प्रदेश की करते है ये है कानपूर की तस्वीर यूपी में डाइल हंड्रेट की गारी सेलाब में डूबी है पानी इस कदर है कि गारी डूपती ही जा रही है पुलिस की ये डाइल हंड्रेट गारी आई तो थी मदद के लिए लेकिन खुद ही मदद की ज़रूरत पड़ गए सेलाब में पुलिस की गारी ऐसी फसी की पानी में पुलिस वालों के भी होश फाखता हो गए सेलाब को देखकर खौफ खाने लगे और दहशत के मारे गारी की छट पर बैढ़ दे ये घटना कानपूर के बिलहौर इलाके की पुलिस के ड्राइवर ने अपनी लापरवाही से पूरे पुलिस ट्रीम की जान जोखिम में डाल दूए डाइल हंड्रेट की ये गारी एक शिकायत की जाचकर ने मकन पूर जा रही थी रास्ते में फरुखाबाद रेलिवे लाइन के अंडर पास से होकर गुसरना पड़ता है कई दिनों से मुस्राधार बारिश के चलते अंडर पास पानी से लबा लप था लेकिन ड्राइवर ने रंगबाजी में जीप अंडर पास मुतार दी फिर क्या था सेलाब में ऐसा फसे कि पुलिस वालों के लेने के देने पड़ गए और डाइल हंडरेट को खुद ही डाइल हंडरेट की जरूरत पड़ गए गावालों ने सौ नंबर पर कॉल करके इनके लिए मदद मांगी और क्रेन को बलाया गया आप देख सकते हैं कि क्रेन से जीप को खीचा जा रहा है पुलिस वालों के हाथ पॉले हुए थे जैसे तैसे पुलिस की पूरी टीम को क्रेन के सहारे बचाया गया कानपूर को इन दिनों सहलाब ने अपनी आगोश में ले रखा है शहर जैसे टापू में तब्दिल हो गया है नदियों की किनारे लोग बार की मार जेल रहे है कानपूर से गुजरने वाली पांडू नदी ने अपना रौद्र रूप दिखाना शुरू कर दिया दर्जनों गाओं के लोग अपना घर बार छोड़ कर पलाइन करने को मजबूर बाल और बारिश में यूपी का भदोही शहर भी डूबा है आप देख सकते हैं कि ये अस्पताल पानी पानी है एम्बुलेस पानी में फसी है अस्पताल के ओपीडी पानी में डूबी है अस्पताल के वार्ड पानी में डूबे है पानी के बीच वार्ड में मरीज खड़े हैं अस्पताल के बेड पानी में तैर रहे हैं सिर्फ अस्पताल ही नहीं, हालात रिहाइशी इलाकों के भी बुरें घरों में पानी, किचन डूबा हुआ है, घर का एक एक कमरा डूबा हुआ है, बेडरूम में बेड पानी में डूबा है यह उस शहर की तस्वीर है, जिस शहर से हर साल 6,000 करोड का एक्सपोर्ट होता है जियां, कालीन नगरी के नाम से मश्चूर भदोही इस वक्त पानी में गोते लगाना बहुर करने वाली बात तो यह है कि यहां नदी में बाड़ा नहीं आई, बलकि बरसाथ का पानी भरा है बदोही कोड डॉलर नगरी भी कहा जाता है, लेकिन यहां सिस्टम कैसे काम कर रहा है, उसकी फोल पानी खोल रहा है यह है यूपी के इटावा की तस्वीर यहां छोटी नदियों ने विक्राल रूप धारन कर लिया है और किसानों की सेखडो एकड़ में पहली फसल बरबाद हो गई इटावा के बस रहर गाउं में अहनईया नदी तांडो मचा रही है इससे आसपास के गाउं में भी बाला गई है कई गाउं तो जल समाधी ले चुके हैं बाढ़ने हालाद बत्तर कर दी हैं अब न रहने को बचा है न खाने को कम से कम साब हजार दो हजार बीगा से कम न आई है और सब रूपा अन्यन से करकरिके हैं रुपाई चुके और तांगे बाद में पूरी सब बरबादी हो गई और मकान भी चले गई रूपा गव सो गव मकान भी गई यूपी के लखिमपूर खीरी से बेहत चौकाने वाली तस्वीरें सामने आई हैं शारदन नदी में उफान की चलते इलाके में बाड आई हुई है और इस बाल का जाइजा लेने के लिए विधायक जी पहुँचे हैं बीजेपी विधायक के साथ पूरा सरकारी अमला है डीएम एसपी से लेकर सारे अधिकारी विधायक जी बाल में नाओ का चप्पू चलाते हुए नजर आते हैं पहलो तो नाओ में पानी रिस रहा था जिससे एक आदमी बाल्टी से लगातार निकाल रहा था बीजेपी विधायक योगेश वर्मा, खीरी के डीएम शलिंदर कुमार सिंग और एसपी रामलाल वर्मा ने बाल का जाइजा बड़े ही नाटिकी अंदाज मिलिया वो कभी नाओ पर, कभी नंगे पैर, तो कभी भैसा काड़ी पर बैठे नजर आए शारदा नदी में लगातार कटान हो रही, जिससे गाउवाले डरे हुए है और यह है यूपी के जानपूर शहर की तस्वीरें, पिछले कई घंटों से जानपूर में जबर्दस्त बारिश हो रही है कॉलोनियों में, गलियों में पानी भर गया है, वहन डूप कर चल रहे है पानी इतना की लोग घरों में कैद होकर रह गये है इस बारिश ने नगर पालिका की बोल खोल कर रख दी, पूरे यूपी का हाल ऐसा ही है योगी अदितनात का प्रदेश इस वक्त पानी से पनाह मांग रहा है आज तक ब्यूर सिर्फ उत्तर प्रतेश में अब तक 200 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है ये बताता है कि किस तरह की परिस्थिती है इस वक्त यूपी में लखनव में पिछले 24 घंटे में कहर तूटा है किस तरह से मकानों की नीव तक हिल रही है ऐसी बारिश ऐसी परिस्थिती देखे बरसाद के इस मौसम में मौत धावा बोल रही है बारिश ने मकानों की नीव शिला कर रख दिये एक के बाद एक मकान जमीन दोज हो रहे हैं, नजने कितनी ही यादों को समेटे जरजर हो चुके ये पुराने मकान यहां रहने वाले बाशिंदों की कबरगाह में तब्दील होने लगे हैं। लखनओ के गनेश गंज इलाके में एक मकान का अगला हिसा भरभरा कर ढहा गया जिसके नीचे दबने से माँ और बेटी बुल तरह घायल हो गया। माँ बेटी फस गहते और दोनों को इलाज के लिए पुलिस अस्पताल ले गई थी हलाकि जो बच्ची है उसकी मौत हो गई है क्योंकि उसकी हालत बहुती नाजुक्ती और जो मैला है उसका इलाज बलरामपुर अस्पताल में चल रहा है आप देख सकते हैं यहां पर पुल मेला हिस्सा ठह गया जिसमें सर्वेश मिश्रा की पतनी सरिता मिश्रा और उनकी दस साल की बेटी आशी मलवे में दब गी थी हम पूजा कर रहे थी धीरे बरामदा गिर रहा था हम फिर बाहर निकले हम जोती देखो तुमारा घर गिरा यहीं पर हम खड़े की इतने देर मे बढ़ा के गिर गया इसमें एक महिला और उसकी एक बेटी घाय लुई है जिनको की लाज के लिए भेज दिया गया है सेस मकान का हिसे को खाली करा लिया गया है सब को जोगा और रहत कार जा लिए लखनओ के अमीनाबाद की तस्वीर देखिए भारी बारिश के चलते कमजोर हो चुकी इस मकान की दिवार गिर गई गरिमत ये रही कि उस वक्त मकान में कोई नहीं था वरना एक बड़ा हाथसा हो सकता लखनओ के अमीनाबाद इलाके में कुछी वक्त पहले ये जो जरजर मकान है इसकी दिवार गिर गई है आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मलबा पड़ा हुआ है और एक स्कूटी भी शतिगरस्त हो गई है और ये जो मकान है ये बताया जा रहा है ये काफी पुराना है शहर के हुसैन गज में बारिश ने एक मकान की दरो दिवार कमजोर क्या की यहां मौत में डेरा जमा लिया देखिए चारों तरफ मकान का मलबा बिख रहा है इट पत्थर बिख रहे हैं घर का समान बिख रहा है तो यहां रहने वाले चाचा भतीजे इस हाथसे में जान चल हम इस समय हुसैन गज इलाके में आप देख सकते हैं कि यह जो मकान है बारिश के चलते पूरी तरह से गिर गया है आप देख सकते हैं आपर चारों तरफ मलबा ही मलबा पड़ा है और यह काफी पुराना और जरजर मकान था जो भारी बारिश के चलते गिर गया है आप पू जानकर और जादा हैरानी होगी, ये सड़क अभी हाल फिलहाल में ही बनी थी अब ये देखिए, अमेठी से फैजबाद को जोडने वाली गोमती के पुल में दरार आगे लगातार हो रही बारिश की वज़े से पुल के चौथे पीफे का बेलन जमीन में धसने से पुल के बीचों बीच दरार आई और बारिश के चलते पुल के अगल बगल की सारी मिट्टी बैग है मौत को निमंतरन दे रहे एक करोड साथ लाग के इस पुल के फिलाल मरमत की जा रही लेकिन आस्मानी आफ़त से उत्तर प्रदेश में जाने लगातार जा रही है बारिश बिजली और बार जैसे हालात में लोगों का चीना दुश्वार कर रखा है बारी बारिश की वज़े से फिछले एक महिने में दो सौस से जादा जाने गई जबकि मांसून के इस मौसम में 1269 मकान तबाह हो गए जाहिर है बारिश ने उत्तर प्रदेश में हाहागार मचा रखा है नदियां उफन रही है मकान गिर रहे है और आस्मान से बरस्ति आफत फिलहाल रुपने का नाम नहीं ले रही फर्जाबाद से शुशीर शर्मा, अमीठी से आलोग श्रिवास्तों के साथ निलान शुशुकला, लखनो आज तक रिशिकेश की अब तस्वीरे आपको दिखाते हैं रिशिकेश में सैलाब के बीच गायों का रेस्क्यू आपरेशन करना पड़ा है उसी तरह से पहाड़ों पर किस तरह से बाड़ और बारिश का असर है ये हरिद्वार की तस्वीरे देखे हिमाचल प्रदेश की तस्वीरे देखे हाहाकार है पहाड़ों पर मुसलधार बारिश हो रही है और इस बारिश से बाल आई हुई है उत्राखन के रिशिकेश में सहलाब के बीच एक गोशाला डूबने लगी जिसमें बहुत सारी गाये आप देख सकते हैं डूबती हुई इस गोशाला रिशिकेश के गोहरी में जैसे ही गाये डूबने की खाबर SDRF को मिली फॉरण रिस्की ओपरेशन शुरू हो गया और गायों को बजाया जाने लगी ये देखिए कैसे गायों को गोशाला से खोल कर पानी में ले जाया जा रहा है SDRF के एक जवान ने गाय के बचले को अपनी गोध में उठा रखा है दीर्थ नगरी रिशिकेश में जम कर बारिश हो रही है सडकें लबालब है रिहाईशी इलाकों में पानी भरा है आप देख सकते हैं कि मंदिर की सीडियों पर कैसे पानी जहरने की तरह बह रहा है बाजारों में सैलाब ही सैलाब है पानी ने शेहरों में मुसीबतें बढ़ा दिये बारिश के चलते सबसे ज़्यादा जल भराओ जिशिकेश हरदवार मार्ग पर और राम जूला में दिखा बालों पर नदियां ऐसे उफन रही हैं कि सब कुछ बहा ले जाने पर आमादा है हरदवार में कावरियां गंगा की लहरों में बहने लगा कांगला घाड पर स्टान कर रही इस कावरिये के पैर लहरों ने कब उखार दिये उसे पता ही नहीं चला देखते ही देखते वो गंगा के बीचों बीच ते इस धार में बहने लगा दो तो घानी मत थी की एजडियारफ के जवान किनारे पर तैनात थे उसे बचा लिया गया ये कावरिया दिल्ली का रहने वाला है रवी नाम के शक्स की जैसे तरसी जान बचाई गया इमाचल प्रदेश के कांगला की ब्यास नदी में की किस साल के लड़की की तलाश चल रही है राजबीर नाम का ये लड़का कांगला के लंबा गाउं का रहने वाला था और ब्यास नदी में नहाने गया थी लोगों ने बहुत समझाया कि नदी में बाल आयो ये मत जाओ लेकिन वो नहीं माना अपने कपड़े नदी के किनारे उतार कर वो पानी में घुज गया इसके बाद वो कहां गुम हो गया किसी को पता नहीं पुलिस से लेकर NDRF ने नदी में सर्च ऑपरेशन चलाया आप देख सकते हैं NDRF के टीम अपनी नावे लेकर उत्री है पुलिस भी गोता खोरों से राजबीर को ढुणवा रही है घंटों की मशक्कत के बाद भी उसका कुछ अथा पता नहीं और टीम को ब्यास नदी से बैरंग लोटना पड़े कांगलास से अशुक रहना के साथ दिलिप सिंग रठार और दिशिकेश आज तर लेकिन ऐसे भी लोग तो हैं जो खत्रा लेते हैं आखिर उफन्ती नदी में चछलांग लगाना, बाजी लगाने की जरूरत पूरत क्या थी। ये हुआ है हर्याना में, दो लड़कों ने यमुना में च्छलांग लगाई, पिर लहरों को पार करने की बाजी लगाई, क्या हुआ देखेए. ये है मौत की छलांग लहरों में लगी है शर्थ इसे कहते हैं आ मौत मुझे मार ये तस्वीरें दिल्ली से सटे हरियाना के बल्लब गड़ की हैं दो बच्चों ने यमुना की उफंतिधार में नदी पार करने की बाजी लगाई यमुना में कूथते ही कृष्णा और राहुल में आगे निकलने की होल लग गई दोनों लहरों को चीरते हुए आगे बढ़ने लगे लेकिन नदी सिर्फ कृष्णा ही पार कर पाया राहुल कब कहां पीछे छूट गया पता नहीं चला काफी इंतिजार के बाद जब राहुल नहीं दिखा तो लोगों को अन्होनी की आशंका हुई और फॉरन एंडी आरेफ की टीम को खबर दी गई यमुना की तेज लहरों में एंडी आरेफ की टीम कल से ही राहुल की खोज मजूटी है लेकिन उसका कुछ पता नहीं चल पाया यूपी के बारा बंकी में भी बच्चों ने रेलवे ट्रैक को स्टंट का खाड़ा बना डाला है हर रोज बच्चे लखनों फैजबाद रेलवे ट्रैक पर चड़ जाते हैं और यसे ही ट्रेन आती है बारिश से लबालब जमूरिया नाले में छलांग लगा दे इन बच्चों का वीडियो वाइरल हो रहा है और प्रशासन आखे मुंदे बैठा है अब सवाली है कि प्रशासन तब एक्शन लेगा जब कोई बड़ा हाथसा हो जाए दिल्ली से पुनिश्चर्मा के साथ सेद रेहान मुस्तफा बारबंकी आज तक तबाही सिर्फ यूपी में नहीं है असम में 41 लोगों की मौत हुई है बिहार में क्या परिस्थिती है इस रिपोर्ट में देखिए यह असम है माफ कीजिएगा दूपता असम जहां तक नजर जाती है सेलाब ही सेलाब और बार ही बार नजर आती है आप देख सकते हैं कि जोपडियान डूबी हुई है और ये देखिए कैसे आधा पुल ही सेलाब में बह गया घरों में पानी भरा है ये देखी बिस्तरों से लेकर घर का सारा समान पानी में सेला में लोग तैर रहें असम के बरपेटा में पंदरह गाउं डूबें घर नदी में मिल गएं असम के आठ जीलों में इस वक्त बाल आई हुई एक लाग से जादा लोग बाल की मार जेल रहें पिछले 24 घंटों में बाल से मरने वालों की संख्या 41 तक पहुँच गई है बिहार के बेगुसराय में सब कुछ पानी पानी हो गया है मुस्रधार बारिश में गली मुहले सरकारी दफ्तर सब ढूब गये हैं कोट परिसर हो या डियम आफिस स्पी ऑफिस हो जिला परिशद मार्केट या फिर सदर अस्पताल हर जग है पानी ही पानी इस पानी से जनजीवन अस्तवेस्थ हो गया है गुवाटी से हमंदा कुमारनाथ के साथ आज तक प्योड़ो कमाम खबरों पर है हमारी नज़र को सब्सक्राइब करें देखते रहे आज तक लेटिस खबरों के लिए यूही देखते रहे है आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले